सो चलिए बच्चा शुरुआत करते हैं यहाँ पर हमारे लेक्चर नंबर टू। और इस कक्षा के अंदर हम लोग यहाँ पर आ, करने वाले हैं बेसिकली कम्युनिकेशन कि भाई कम्युनिकेशन क्या होता है और सेंडर क्या है, रिसीवर क्या है, मैसेज क्या है, टेक्निक्स हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। सो ये सारी चीज़ें हम लोग करेंगे एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बिल्कुल करने वाले हैं। और थैंक यू सो मच बच्चा आपके इतने सपोर्ट के लिए। एंड बेसिकली uh, और सपोर्ट है जिसकी मुझे और ज़्यादा उम्मीद है, यानी कि आप वीडियो को इसको लाइक कर देंगे अगर आपको अच्छा लगेगा, चैनल को शेयर भी कर देंगे, खुद से सब्सक्राइब भी कर देंगे और दोस्तों के साथ में share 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 कर देंगे, ठीक है। तो चलिए फिर जल्दी से जल्दी इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और सीरीज़ को अंत तक लेकर के जाते हैं। चलिए, हेलो my dear बच्चा, how are you all guys, कैसे हो? तो चलिए इस कक्षा की बिल्कुल शुरुआत करते हैं और लेक्चर नंबर टू के साथ में। तो आप लोग बिल्कुल जो है थंबनेल देख करके आए होंगे कि मैम हमें स्विचिंग टेक्निक और Bandwidth वगैरह इन सब के बारे में बताने वाले हैं। सो बिल्कुल चलिए शुरुआत करते हैं और करते हैं शुरुआत स्विचिंग टेक्निक के साथ में। सो कहता है कि switching techniques are used for transmitting data across network. Different ways of sending data across the network, जैसे कि हमारे पास में है कौन कौन सी, सर्किट स्विचिंग, मैसेज स्विचिंग या फिर पैकेट स्विचिंग। कहता है कि भाई आप एक जगह से दूसरी जगह पर डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो वो जो डेटा आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं वो किस किस तरीके से, मतलब जो जो टेक्निक्स यहाँ पर यूज़ होती हैं वो कौन कौन सी है। सो बेसिकली आप बात करेंगे यहाँ पर सर्किट स्विचिंग की, आप बात करने वाले हैं मैसेज स्विचिंग की, आप बात करने वाले हैं यहाँ पर बिल्कुल पैकेट स्विचिंग की। तो चलिए शुरुआत करते हैं कुछ यहाँ पर पैकेट स्विचिंग के साथ में, नहीं सर्किट स्विचिंग के साथ में, सॉरी। सो देखिए सर्किट स्विचिंग आपके पास में है कि बेसिकली ये कुछ एंड टू एंड आपका जो है यहाँ पर ट्रांसमिशन है जो बेसिकली होता है। जी मैम एंड टू एंड यहाँ पर ट्रांसमिशन किसकी बात की जा रही है? तो यहाँ पर देखिए जैसे आप टेलीफोन लाइन का एग्जाम्पल लीजिए, यहाँ से आप हैं और आपने किसी को फ़ोन करना है जो कि इस बी प्लेस के ऊपर है। तो अब आप थोड़ा सा इमेजिन करिए कि जब आपको मान लीजिए लैंडलाइन फ़ोन है, उससे आपको ए से बी को फ़ोन करना है तो आप किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले ऑफ कोर्स फ़ोन होना चाहिए। उसके बाद में क्या होता है कि जब लैंडलाइन फ़ोन है तो पूरी तारें वारें बिछती हैं, एक स्पे एक प्रॉपर एक, एक जो है पाथ है जो बनाया जाता है, फिर उस पाथ के अंदर जो है ऑफ कोर्स वो पाथ एक रास्ता है जो बना होगा और फिर उसके थ्रू है जो आप फ़ोन है जो दूसरे को कर सकते हैं। ऐसे नहीं कि जी उसने फ़ोन लिया मैंने फ़ोन लिया बात स्टार्ट, नहीं ना। सो यहाँ पर आपका क्या होता है एंड टू एंड जो है ट्रांसमिशन जो पाथ है वो आपका बनता है और जिससे क्या होता है एक सोर्स से डेस्टिनेशन तक आपका डेटा है जो प्रॉपरली पहुंच पाता है। तो बेसिकली इसके अंदर जो डिलीवरी होती है मैसेज की वो गारंटेड होती है।
ठीक है, क्योंकि इसमें होता है क्या कि आपका पहले पाथ रास्ता बनता है और उसके बाद में वो मैसेज उस रास्ते के थ्रू, उस पाथ के थ्रू जाता है। ठीक है, सो बेसिकली वॉइस कम्युनिकेशन के लिए इसका यूज़ है जो बेसिकली किया जाता है। तो कुछ इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो। बाकी अगर कुछ आगे बढ़ेंगे और मैसेज स्विचिंग यानी कि अगली टेक्निक की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको दो शब्द हैं जो याद में रखने हैं। पहला शब्द स्टोर और दूसरा शब्द है यहाँ पर फॉरवर्ड। सो बिल्कुल होता क्या है कि आपका पहले डेटा जो है एक जगह से भेजा जाएगा जब दूसरी जगह पर रिसीव होने के लिए। सो क्या होगा कि जैसे ही भेजा, अब जैसे ही आपका डेटा राउटर के पास जाएगा तो वहाँ पर क्या होगा, वो पहले स्टोर होगा फिर आगे फॉरवर्ड किया जाएगा, वहाँ पर फिर स्टोर होगा, आगे फॉरवर्ड। तो मैम कहना क्या चाह रहे हैं, सो यहाँ पर मैं बताती हूँ। सो स्टोरेज के लिए एक टेम्परेरी मेमोरी यानी कि बफर का यूज़ है जो बेसिकली किया जाता है। सो अभी मैं आपको बताती हूँ एग्जाम्पल के थ्रू। तो देखिए ये आपका सोर्स है यहाँ पर जहाँ से डेटा भेजना है और ये आपकी डेस्टिनेशन है जहाँ पर डेटा आपका बिल्कुल रिसीव होना है। सो बच्चा जी होता क्या है, यहाँ से आपका डेटा चलता है। सो चलता है डेटा आगे यहाँ पर पहुँचता है। सो यहाँ पर क्या होगा कि भाई अब आगे का रास्ता तय किया जाएगा कि किस रूट से डेटा है जो डेस्टिनेशन तक पहुँचाया जाए जहाँ पर ट्रैफिक कुछ कम हो। सो बात होती यहाँ पर यह है कि यहाँ पर बफर के अंदर आपका डेटा है जो स्टोर होता है। सो बफर यानी कि आपकी टेम्परेरी मेमोरी और डेटा भी टेम्परेरी बेसिस पर स्टोर होगा। सो यहाँ पर पहले स्टोर होगा और फिर उस पाथ पर जहाँ पर ट्रैफिक कम होगा आपका डेटा वहाँ पर फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। यहाँ पर भी वही प्रोसेस होगी, पहले स्टोर होगा फिर फॉरवर्ड स्टोर फॉरवर्ड करते करते डेस्टिनेशन तक पहुँचेगा। अब बात यहीं पर ख़त्म नहीं हो जाती है। मान लीजिए आपका डेटा यहाँ से गया, यहाँ पर स्टोर फॉरवर्ड हुआ, अब वो ये रूट भी पकड़ सकता था बेसिकली, ठीक है। सो यानी कि जहाँ पर भी ट्रैफिक कम होगा वो उधर से जाकर के अपना जो डेटा है वो मूव करेगा और फिर फाइनली डेस्टिनेशन तक पहुँचेगा। सो ये कुछ एग्जाम्पल आप समझ सकते थे मैसेज स्विचिंग के साथ में। सो बात करेंगे यहाँ पर पैकेट स्विचिंग की। तो पैकेट स्विचिंग के अंदर बेसिकली होता क्या है कि आप लोगों का जो मैसेज होता है वो पैकेट्स के अंदर है जो डिवाइड होता है। तो जनरली आजकल यही टेक्निक है जो बेसिकली यूज़ आती है। सो देखिए ये आपका मैसेज है कुछ ए बी सी डी। अब आपका मैसेज क्या होगा कि भाई अलग अलग पैकेट्स के अंदर, डिफरेंट डिफरेंट पैकेट्स के अंदर जो है डिवाइड हो जाएगा और हर पैकेट के साथ में आईपी एड्रेस होगा जहाँ पर डेस्टिनेशन पर डेटा पहुँचना है उसका आईपी एड्रेस, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारा बहुत सारे पैकेट्स में डिवाइड हो जाएगा। तो अब पता कैसे चलेगा कि कौन सा पैकेट किसका है, क्योंकि ऐसे में बहुत सारे मैसेजेस फ्लो हो रहे होंगे, है ना। सो सबके पास एक आईपी एड्रेस होता है, तो सारा डेटा आपका जो है पैकेट्स में डिवाइड होगा, अलग अलग रूट से डेटा है आता है।
और जहाँ पर हम डे-, हमें डेटा पहुँचाना है उसके सर्वर पर आकर के फिर से क्या किया जाएगा, उस डेटा को रीअसेंबल किया जाएगा, यानी कि उस फॉर्म में वापस लाया जाएगा जिस फॉर्म में भेजा गया था। सारे पैकेट्स आपस में इकट्ठा होते हैं, जुड़ते हैं और फिर फाइनली जाकर के आपका डेटा आपकी डेस्टिनेशन तक पहुंच जाता है। सो बेसिकली ये कुछ हाल रहता है और मेरे ख्याल से ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर, आप अपनी तरफ से अगर आपको चीज़ें समझ में आ गई, आप अपनी तरफ से भी कहने का मतलब है जो लिख सकते हो, ठीक है। अब चलिए कुछ कहानी आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पर एक दो चीज़ों का जिक्र हुआ है कि भाई डेटा आपका सेंड, अ, जो है र-, अ, सेंडर से रिसीवर के पास में भेजा गया, यानी कि सोर्स से कुछ डेस्टिनेशन तक डेटा आपका भेजा गया। तो इसको बेसिकली क्या बोलेंगे, बिल्कुल एक कम्युनिकेशन है जो हो पाया है, क्योंकि अगर ये तुम्हारा सेंडर था और अगर ये तुम्हारा रिसीवर था, सो यानी कि कहने का मतलब है दोनों का आपस में यहाँ पर डेटा अगर भेजना है तो वो जो कम्युनिकेशन कराना है वो यहाँ पर ज़रूरी है। सो ये होता है कम्युनिकेशन, सेंडर और रिसीवर के बीच में जो एक कनेक्शन इस्टेब्लिश होता है बेसिकली। आगे हम कुछ कहानी को बढ़ाते हुए यहाँ पर कुछ शब्दों का हम यूज़ कर रहे थे, जैसे कि सेंडर हो गया, जैसे कि, अ, रिसीवर हो गया, जैसे कि, अ, यहाँ पर अगर हम बात करें, अ, क्या, अ, अ, जो है मैसेज, राइट। सो यहाँ पर देखिए अगर ये हमारा सेंडर था, बेसिकली I think अभी तक समझ में आ गया होगा, और ये आपका क्या था, रिसीवर था बिल्कुल। सो क्या था कि सेंडर यानी कि जो डेटा भेजता है, ठीक है, यानी कि ये हमारा जो डिवाइस है ये सेंडर डिवाइस हो गया और यहाँ पर रिसीव हो रहा है तो ये हमारा रिसीव करने वाला डिवाइस है जो हो गया। और जो मैसेज आप एक से जगह दूसरी जगह पर भेज रहे हो बेसिकली, तो वो जो मैसेज है वो किसी भी फॉर्म के अंदर हो सकता है। It can be in the form of text, video, images, file या कुछ भी, ठीक है। सो ये हमारा जो डेटा है किसी भी बेसिकली फॉर्म के अंदर हो सकता है। सो आपको कम्युनिकेशन पता है, सेंडर पता है, रिसीवर पता है, मैसेज आपको पता है। तो चलिए अब यहाँ पर कुछ जिक्र कर लिया जाए किसका, चैनल का। सो चैनल बेसिकली इसको पढ़ते हैं, कहता है कि channel is the medium use to carry information और data from one point to another another point. So देखिए एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आपका डेटा है जो जाना है वो किस चैनल, किस माध्यम से, किस मीडियम से है जो जाएगा। सो, उस मीडियम को आप यहाँ पर चैनल बोलते हो। सो, वो जो मीडियम है वो आपका यहाँ पर गाइडेड हो सकता है, यहाँ पर अनगाइडेड है जो हो सकता है। यानी कि अगर इस चैनल से डेटा इस चैनल तक भेजना है सो कौन सा मीडियम यूज़ किया जा सकता है। सो आप यहाँ पर वायरलेस मीडियम भी यूज़ कर सकते हैं और वायर भी यूज़ कर सकते हैं। सो कहने का मतलब यहाँ पर ये जो चैनल है, सो ये चैनल यहाँ पर वायरलेस इस्टेब्लिश हो रहा है और यहाँ पर वायर के साथ में। इसी को हम कुछ गाइडेड और अनगाइडेड मीडिया के नाम से जानते हैं। गाइडेड यानी कि यहाँ पर तार का यूज़ हो रहा है, अनगाइडेड यानी कि बिना तार के यहाँ पर। अब चलिए कुछ बात कर लेते हैं यहाँ पर Bandwidth के बारे में। सो बेसिकली होता क्या है Bandwidth, अगर आप हमसे पूछो तो हम आपको यहाँ पर कहेंगे कि एक तरीके से ये यहाँ पर क्या है कि एक लिमिट है कि एक बार में आपका डेटा कितना है जो बेसिकली आपको यहाँ से ट्रांसफ़र है जो करना है। Bandwidth यानी कि लिमिट, एक बार में आपका कितना डेटा है जो ट्रांसफ़र हो रहा है। जैसे कि एग्जांपल ले लीजिए, यहाँ पर एक पाइप है, ठीक है, इसका मुंह बहुत ही बड़ा है, है ना, और यहाँ पर ये जो है एक छोटी पाइप है। तो यहाँ से देखिए छोटी पाइप है, इसका मुंह बहुत ही छोटा है, तो यहाँ से कम पानी है जो आ रहा है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी है और यहाँ से ज़्यादा पानी है जो आपका फ्लो हो रहा है। सो मान लीजिए आपने एक पार्क में इस पानी को डालना है, तो जल्दी पानी कैसे डालोगे, किससे डल, डलेगा पानी? तो आप ऑफ कोर्स आंसर कहोगे इससे, क्योंकि इससे ज़्यादा पानी आ रहा है। तो बिल्कुल एग्जैक्टली Bandwidth भी कुछ ऐसे ही होती है। तो यानी कि एक बार में आपका कितना डेटा है जो बेसिकली जो है ट्रांसफ़र हो रहा है। तो अगर ज़्यादा हो रहा है तो बिल्कुल वो हमारी हाई Bandwidth होगी, कम हो रहा है तो वो लो Bandwidth होगी, ठीक है। सो बेसिकली Bandwidth क्या है, it is a range of frequencies within a given band that is used for transmitting as analog signals, क्योंकि हमारे इंटरनेट पर क्या चलते हैं, एनालॉग सिग्नल्स चलते हैं। Bandwidth को जो है ना वो आ, आपकी हर्टेज के अंदर है जो यहाँ पर जो है आप कह लो कि एक तरीके से काउंट होती है। बात करेंगे डेटा ट्रांसफ़र रेट की। डेटा ट्रांसफ़र रेट एग्जैक्टली जैसे कि आपका डेटा एक बार में कितना ट्रांसफ़र एग्जैक्टली में वो अमाउंट कितना हो रहा है। D T R data transfer rate is the amount of data in digital form that is moved from one place to another place, ठीक है, in the given time on a network. So एक जगह से दूसरी जगह पर आपका जो डेटा है बेसिकली जो है कितना डेटा अमाउंट उसका basically, so rate basically amount data का कि भाई एक जगह से दूसरी जगह पर जब डेटा आप ट्रांसफ़र कर रहे हो तो कितना डेटा आपका है जो ट्रांसफ़र हो रहा है, तो वो अमाउंट आपका यहाँ पर, इसको बेसिकली जैसे हम लोग Bandwidth को हर्टेज में कर रहे थे, इसको हम लोग जो है bits per second, kilo bits per second, M B P S, तो इनके अंदर हम लोग इसको है जो जो है कह लो कि इसका मेज़रमेंट है जो बेसिकली करते हैं। आगे बढ़ेंगे तो देखिए Bandwidth आपकी हर्टेज के अंदर होती है और ये हमारा अब जो है B P S, K B P S, M B P S, G B P S इसके अंदर है जो मेज़र किया जाता है। तो आगे हम लोग यहाँ पर अगली क्लास के अंदर बेसिकली देखने वाले हैं कम्युनिकेशन चैनल। सो मैंने कहा कि एक जगह से दूसरी जगह पर आपका डेटा ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। सो यहाँ पर मीडियम कौन सा यूज़ किया जाता है, बिल्कुल गाइडेड और अनगाइडेड, यानी कि वायर के साथ में और बिना वायर के साथ में। तो अगली जो हमारी कक्षा है हम उसके अंदर इन्हीं वायरलेस और वायर वाले जो मीडियम है इनके बारे में है जो बात करने वाले हैं, ठीक है। सो हम जो है इसको टॉपिक बेस्ड रख रहे हैं पूरे के पूरे इस लेक्चर, पूरी की पूरी इस सीरीज़ को, यानी कि पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को। तो आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट बांट करके मैं इसमें आपको चीज़ें करा रही हूँ। सो I hope बच्चा आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एंड बिल्कुल अगर ऐसी बात है तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर दीजिए, एंड चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए और दोस्तों के साथ में शेयर भी होना चाहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको अगले लेक्चर के अंदर। सो बाय बाय गाइज, हाँ, एंड गॉड ब्लेस you.